Microsoft 365 and Intune के पैकेज प्लेलिस्ट में एक बार फिर से welcome है आपका। I am Manjeet Rawat, your online instructor. पिछली क्लास में हमने आपको गाइड किया था कि यूजर्स की प्रॉपर्टीज में दिखने वाले ऑप्शन को कैसे आप मैनेज करते हैं, और अभी हम उसी पार्ट को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। एज वी डिस्कस्ड बिफोर कि हम आपको A to J A to Z जो भी इंफॉर्मेशन है Microsoft 365 से रिलेटेड या जो भी प्रैक्टिकल्स हम परफॉर्म करने वाले हैं इंट्यून पे, वो सारा कुछ आपको प्रोवाइड करने वाले हैं इस प्लेलिस्ट में। फटाफट से सब्सक्राइब करिए और मूव करते हैं अपने स्क्रीन पे और डिस्कस करते हैं अबाउट कि और क्या ऑप्शंस हम देख सकते हैं Microsoft 365 के यूजर्स की प्रॉपर्टीज में। स्क्रीन से स्क्रीन पे मूव करने से पहले अगर आप नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो do subscribe, because Teach Me Cloud is a single technical training based YouTube channel जो आपको 100% लाइव प्रैक्टिकल की वीडियो प्रोवाइड करता है बिना किसी स्टेप को स्किप किए हुए, राइट। सो डायरेक्टली हम पोर्टल पे चलेंगे और आपको गाइड करते हैं कि क्या-क्या ऑप्शंस हमें देखते हैं, देखने को मिलते हैं। We are on page of Microsoft 365 admin center. I think this is fourth class, ये चौथी क्लास है हमारी इस प्लेलिस्ट के अंदर। तो इसमें हम बात करने वाले हैं यूजर के अलावा एक्टिव यूजर में हमने लगभग सारी चीजें डिस्कस की, एमएफए आपको बताया, बल्कि यूजर क्रिएट करना बताया, टेम्पलेट के थ्रू कैसे आप यूजर क्रिएट करते हैं उन पे डिस्कशन हुआ। अभी हम Contacts की बात करने वाले हैं, गेस्ट यूजर की बात करने वाले हैं, डिलीटेड टेम्पलेट की बात, डिलीटेड यूजर्स की बात करने वाले हैं, इन सभी पार्ट पे डिस्कशन करने वाले हैं, राइट। मूव करते हैं कॉन्टैक्ट पे। As per the name suggest, try to understand about the contact. जिस तरीके से अपने पास मोबाइल फोन के अंदर कॉन्टैक्ट लिस्ट होती है और कॉन्टैक्ट लिस्ट में हम क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को सेव करके रखते हैं, जिससे भी आपको कन्वर्सेशन करना है, जिससे को जिसकी कॉल रिसीव करनी है या जिसको कॉल करना है, दोनों पर्पज के लिए आइडेंटिफिकेशन होता है, जिसमें आप अपने कॉन्टैक्ट के साथ साथ उसका नाम, उसका नंबर और मे बी डेजिग्नेशन भी हम उसमें या लोकेशन भी असाइन कर सकते हैं। एज it is Microsoft 365 के पोर्टल के ऊपर ना एक कॉन्टैक्ट का ऑप्शन रहता है जो हमारे एक्सटर्नल यूजर्स हैं। Microsoft 365 के अंदर एक होता है ग्लोबल एड्रेस लिस्ट, जिसको गैल बोलते हैं। ग्लोबल एड्रेस लिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है, मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाने की कोशिश करता हूँ कि मान लीजिए ये अपने पास आउटलुक का पेज हम ओपन करते हैं और आउटलुक के पेज पे कोई मेल आपको सेंड करनी है, कोई ईमेल आपको सेंड करनी है। This is the send panel और हमने यहाँ पे ना कुछ यूजर्स पहले से तैयार कर रखे हैं, like as we are able to find active user और एक्टिव यूजर के अंदर Clark, Azure, AWS, Alibaba, GCP, support Tony, multiple users are available. जो इसके इंटरनल यूजर्स हैं, जिन यूजर्स को हम डायरेक्टली डोमेन के साथ एसोसिएट करके रखा है, अटैच करके रखा है, अगर आप उनका नाम मेंशन करते हो, राइट, हम टोनी को सेंड करना चाहते हैं। अब जैसे ही स्टार्टिंग के एक दो वर्ड या स्टार्टिंग के एक दो वर्ड्स आप टाइप करेंगे ना, वो इमीडिएटली सर्च करके दिखा देगा कि इस वर्ड से स्टार्टिंग के स्टार्टेड इतने नंबर ऑफ अकाउंट आपके पास हैं, आप किसको सेंड करना चाहते हो।
Right. So think about it, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये इंफॉर्मेशन कैसे आती है? ये इंफॉर्मेशन आती है गैल से, ग्लोबल एड्रेस लिस्ट से, क्योंकि जब हम भी यूजर बनाते हैं, जब कभी भी हम यूजर क्रिएट करते हैं अपने Microsoft 365 पोर्टल के अंदर, तो उस केस में गैल के अंदर ये सारी चीजें सेव हो जाती है। बट थिंक अबाउट, आप किसी एक्सटर्नल बंदे से बात करना चाहते हैं, एक्सटर्नल यूजर या आपका नया क्लाइंट है जो आपको प्रपोजल भेज रहा है for the X Y Z task, right, and you want to collaborate with them, और आप आपस में कुछ बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो और डेफिनेटली बिजनेस स्टार्ट करना है, वो अपनी कंपनी रन कर रहा है, आप अपनी कंपनी रन कर रहे हैं, वो अपने डोमेन से आपको मेल भेज रहा है, आप अपने डोमेन से उसको मेल सेंड कर रहे हो। सो इस सिचुएशन में जो ईमेल को तैयार करने की, लाइक ईमेल को मेमोराइज कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, याद रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो आप सिंपल सा कॉन्टैक्ट वाले प्ले ऑप्शन में आएंगे और इस कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे। जिस भी एक्सटर्नल यूजर को आप लॉगिन कराना चाहते हैं, जिस भी एक्सटर्नल यूजर को आप असाइन करना चाहते हैं, like I am going to provide Azure, ये मेरी एक ईमेल आईडी है, उसके उस uh, उस एक्सटर्नल ईमेल आईडी को हम यहाँ पे प्रोवाइड करना चाहते हैं, ठीक है। एज्यूर हो गया डिस्प्ले नेम, और जो हमारी ईमेल आईडी है ना वो है azure at the rate azure live two one eight at the rate Gmail dot com. तो आप इसको कंसीडर करिए कि ये हमारा क्लाइंट है, एक्सटर्नल क्लाइंट है जिससे हम कोलैबोरेट करने वाले हैं और इन फ्यूचर हम अपना बिजनेस आपस में मर्ज करने वाले हैं। तो you just need to add it. अब इससे बेनिफिट क्या होगा, जैसे ही आप अपने कॉन्टैक्ट में इसकी डिटेल मेंशन करोगे ना, इस कॉन्टैक्ट के साथ साथ यहाँ पे कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन के साथ साथ गैल में भी इसकी इंफॉर्मेशन सेव हो जाएगी। अब आप जैसे ही मेल सेंड करते हैं अपने इंटरनल यूजर को कि स्टार्टिंग के दो वर्ड्स टाइप किए और उसकी मेल आईडी पूरी इंफॉर्मेशन मेल आईडी की प्रोवाइड कर देगा। As it is, as it is अपने एक्सटर्नल यूजर के लिए ये कॉन्टैक्ट लिस्ट होती है जिसमें आप अपने एक्सटर्नल यूजर की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे और इसको सेव करके रख सकते हैं। ये पहला टास्क हुआ, ठीक है ना, ये पहला टास्क हुआ। दूसरा टास्क, जब आप माइग्रेशन टास्क परफॉर्म करते हो, जब आप माइग्रेशन की एक्टिविटी परफॉर्म करते हो ऑन प्रीमाइसेस से क्लाउड पे, गूगल वर्कस्पेस से क्लाउड पे, वन टेनेंट से दूसरे टेनेंट पे, किसी भी तरीके के माइग्रेशन टास्क जब आप परफॉर्म करते हो तो उस केस में भी माइग्रेशन के लास्ट वाले सेकंड लास्ट ऑप्शन में आपको ऑप्शन एक एक फीचर रहता है जिसमें पूछता है कि आप अपने सीएसवी फाइल, जिन यूजर को आप माइग्रेट करना चाहते हो उनके सीएसवी फाइल को आप ट्रांसफर करिए, ठीक है। सो एक्चुअली ये मेल आईडी ऑलरेडी अवेलेबल है, so that is why we are not able to access it. मैं अपनी याहू मेल इसमें मेंशन कर देता हूँ। Hide from my organization global list, अगर आप यहाँ पे चेक कर देंगे तो इसकी इंफॉर्मेशन गैल से हमें नहीं दिखाई पड़ेगी, but I don't want to do that, ठीक है। Display name must be different, तो Azure two display name two अब क्रिएट करेंगे, हो जाएगा, ठीक है। So apart from apart from the like as लाइक एक्सटर्नल ईमेल आईडी या उनकी इंफॉर्मेशन को गैल में सेव करने के अलावा भी आप इसको माइग्रेशन सर्विसेज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दो हमने मेंशन किया है, एक हमारा Azure live two one eight at the rate Gmail dot com, दूसरा दूसरा हमारा याहू मेल की आईडी है, जो दो क्लाइंट के साथ हम कन्वर्सेशन करते हैं। अब इनकी डिटेल्स को हमने मेंशन कर लिया है अपने कॉन्टैक्ट वाली लिस्ट में। अगले स्टेप पे चलते हैं, गेस्ट यूजर अकाउंट। वैसे हम यहाँ से गेस्ट यूजर अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ना, it will redirect you on the page of Microsoft Entra admin center. जो हमारा एज्यूर एक्टिव डायरेक्टरी था उसी को हम माइक्रोसॉफ्ट इंट्रा एडमिन सेंटर के नाम से जानते हैं। और इस पेज से क्या कर सकते हैं आप अपने यूजर को, आप अपने what we can say that आप अपने गेस्ट यूजर अकाउंट को सर्विसेज शेयर कर सकते हैं। गेस्ट यूजर अकाउंट को यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। This is the agenda basically, ठीक है। Will discuss about in Microsoft Entra admin center. और एक ऑप्शन और दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे, deleted object. So under the deleted users के अंदर ये जो आपके पास वैलिड यूजर है ना, एक महीने के लिए, थर्टी डेज के लिए अगर आपने गलती से या एक्सीडेंटली डिलीट हो गया आपका यूजर, या आपने जानबूझ के यूजर को डिलीट किया है, तो इस वाले फोल्डर में थर्टी डेज के लिए आपका यूजर अवेलेबल रहेगा। आप कभी भी उन यूजर्स को क्या कर सकते हैं, रिवर्ट बैक करा सकते हैं, बाय बैक करा सकते हैं अपने ओरिजिनल कंडीशन में। तो उम्मीद है ये सभी पॉइंट हमने क्लियर कर लिया है। आगे मूव करते हैं क्योंकि वी हैव इनफ टाइम अभी, तो थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे टीम्स और ग्रुप के अंदर। टीम्स और ग्रुप के अंदर क्लिक करने के बाद आपको चार अलग अलग ऑप्शंस दिखाई पड़ रहे हैं, active teams and groups, policies, deleted group and shared mail box. कुछ ऑप्शंस दिखाई पड़ रहे हैं जो Microsoft 365 इंजीनियर्स को आने चाहिए। एक्टिव टीम्स एंड ग्रुप में क्लिक करते हैं और एक्टिव टीम्स एंड ग्रुप के अंदर आपको मल्टीपल ऑप्शंस दिखाई पड़ रहे हैं, लाइक Microsoft 365 ग्रुप है, डिस्ट्रीब्यूशन लिस्ट है और सिक्योरिटी ग्रुप यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। सेम ऑप्शन, सेम ऑप्शन आपको मिलेगा जब आप Microsoft 365 का exchange online admin center open करेंगे। जब आप एक्सचेंज एडमिन सेंटर ओपन करेंगे सो सेम ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिखाई पड़ेंगे। Not an issue, I am just going to guide you about the work of these groups, like as DL का काम क्या होता है, सिक्योरिटी ग्रुप का हम क्यों इस्तेमाल करते हैं, और teams and Microsoft 365 group के अंदर दोनों ऑप्शन दिखाई पड़ रहे हैं। एक तो टीम का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है और एक दूसरा ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है हमें Microsoft 365 ग्रुप का। क्लिक करते हैं, यहाँ पे कोई सा भी नेम दे दिए, डेमो जीआरपी नाम दे देते हैं, मेक श्योर कि ये नेम पहले से ना अवेलेबल हो। और नेक्स्ट करते हैं, try to understand about the use cases of this particular group. अगर आप ये ऐड टीम्स करते हो तो इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे रियल एनवायरनमेंट में। So basically you know that Microsoft 365 पे हम लोग हैं यहाँ पे अभी Teams and Groups में, राइट। हम लोग कहाँ पे हैं? Teams and group वाले पार्ट में। टीम्स हम क्रिएट करना चाहते हैं, लेकिन question why we need to create a teams? As per the name suggest multiple user account हमने क्रिएट कर रखे हैं। हमारे पास मल्टीपल यूजर्स हैं, क्लार्क है, जीसीपी है, है ना, अलीबाबा है, और ये सभी क्या है, यूजर, एक्टिव यूजर हैं और इनमें हमने लाइसेंसेस असाइन कर रखा है। जब आप टीम्स ग्रुप बनाते हो तो आप इन यूजर्स को क्या कर सकते हैं, इस टीम्स के अंदर अटैच कर सकते हैं। Let me add, let me show you the practical. Demo GRP create कर रहे हैं। यहाँ पे एक आपको ऑनर डिसाइड करना पड़ेगा। सपोर्ट को हम ऑनर बना देते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक किया, यहाँ पे मेंबर असाइन करेंगे तो मेंबर में जो जो बंदे हैं आ, उनको आप मेंबरशिप प्रोवाइड करेंगे ऐड करने के लिए। वैसे ग्रुप बनने के बाद भी हम अटैच कर सकते हैं। Here we are not able to find any user, make sure कि लाइसेंस होने चाहिए इन सबके पास। I am going to check how many users are available और इनके पास लाइसेंसेस हैं या नहीं। Most of user are unlicensed, क्योंकि लाइसेंस नहीं होगा तो it may be not able to find. GCP पे लाइसेंस है तो let me, no problem, अभी हम क्रिएट कर लेते हैं, बाद में इसमें हम क्रिएट करेंगे। डेमो टीम्स हमने यहाँ पे बना दिया। पब्लिक प्राइवेट दो तरीके की टीम्स ग्रुप बनेगी। अगर आप पब्लिक करना चाहते हैं, इसके अंदर जो यूआरएल होगा, जो आप शेयर पॉइंट वगैरह से मेंशन करेंगे, वो यूआरएल वर्ल्ड वाइड भेज सकते हैं, आप किसी को भी अटैच कर सकते हैं, इंटरनल एक्सटर्नल दोनों के लिए काम होगा। बट अगर आपने इसको प्राइवेट कर दिया तो विद इन द ऑर्गेनाइजेशन ही चीज़ों को ये एक्सेस कर पाएगा। टीम्स पे क्लिक किया और हमारा टीम जो है रेडी हो चुका है। अब यूसेज क्या है इस टीम्स के अंदर, इस टीम के अंदर हमें क्या करना है, we need to add members, अलग-अलग मेंबर्स को ऐड करेंगे और फिर अपने अकॉर्डिंग इसमें परमिशन असाइन करेंगे। डेमो जीआरपी बनाया, इसका एक डेडिकेटेड ईमेल आईडी मिल गया हमें ऑन माइक्रोसॉफ्ट से associated. Assigned membership type public है और इसको ओपन करोगे तो आपको ऑप्शन देगा मेंबरशिप में, मेंबर में, यहाँ पे हमें ऐड मेंबर पे जाना है। Unfortunately we are not able to find, अभी यहाँ पे क्लार्क को ऐड कर दो। जीसीपी यूजर हमने बनाया था, जीसीपी यूजर को ऐड कर लेते हैं, है ना, और एक और टोनी यूजर को भी हम इसमें इंसर्ट कर देते हैं। तीन यूजर को हमने यहाँ पे ऐड कर दिया as a member of this particular group. अब try to understand about the usage, ठीक है। यहाँ पे एक चैनल का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है। गाइज टीम्स पे हम चैनल बनाते हैं। अगर हमारे पास टीम्स का एक्सेस है, टीम्स पे एक चैनल बनेगा। उस चैनल के अंदर जो भी आप एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे डेटा शेयरिंग का, या शेयर पॉइंट पे आप एक ग्रुप बनाते हो, शेयर पॉइंट एक बनाते हो, एक साइट बनाते हो, उस शेयर पॉइंट में अगर आपने इस ग्रुप को ऐड कर दिया, राइट, एक शेयर पॉइंट आपने बनाया, for example these all members are available in this particular group, आपने एक शेयर पॉइंट साइट बनाई, इस शेयर पॉइंट को आपने इस ग्रुप को असाइन कर दिया, ठीक है, आपने इसको असाइन कर दिया। अब इस शेयर पॉइंट का एक्सेस बाय डिफॉल्ट इन सभी बंदों को मिल जाएगा। Why we are going to use it Teams? Collaboration के लिए, चैटिंग के लिए, कन्वर्सेशन के लिए, शेयर पॉइंट की फाइल को शेयर करने के लिए, अलग-अलग परमिशन देने के लिए हम इस पर्टिकुलर ग्रुप का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम यहाँ पे जाकर के एक शेयर पॉइंट की साइट क्रिएट करते हैं, शेयर पॉइंट की एक साइट बनाते हैं और इस साइट के अंदर, ठीक है ना, डेफिनेटली साइट के अंदर अगर आपने इस ग्रुप को ऑथराइज कर दिया, यूजर की जगह पे ग्रुप को ऑथराइज कर दिया, सो इस केस में, राइट, इस केस में जितने भी मेंबर्स हैं टीम साइट बनाना चाहते हैं हम, कोई सा भी सेलेक्ट लेते हैं, टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेते हैं, नाम दे देते हैं डेमो टेस्टिंग जीआरपी, ठीक है ना, डेमो टेस्टिंग जीआरपी, ये हमारी पब्लिक साइट बनने वाली है। नेक्स्ट किया, पब्लिक किया इसको, only for the testing purpose guys, only for the example. Members add करने की बात कर रहा है यहाँ पे कि नंबर ऑफ मेंबर्स को आप ऐड कर सकते हैं। सो वी ऑलरेडी डिसाइडेड कि हम अपने इस पर्टिकुलर टीम्स का एक्सेस अपने इंटायर ग्रुप को देने वाले हैं, और जो हमने ग्रुप बनाया है किस नाम से बना रखा है, डेमो जीआरपी के नाम से ग्रुप बना रखा है। कोई नहीं, फिनिश कर देते। अब यहाँ पे ये जो हमारे पास डेमो जीआरपी बना है, डेमो टेस्टिंग जीआरपी बना है, आप इसके अंदर अपने मेंबर्स को अटैच कर सकते हैं, या फिर ये जो पूरा का पूरा शेयर पॉइंट है इसको हम स्पेसिफिक, इसको हम स्पेसिफिक ग्रुप के साथ, डेमो ग्रुप के साथ आसानी से अटैच कर देंगे। एक एक यूजर को असाइन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। आपने ये पूरा का पूरा साइट जो है ना, शेयर की साइट जो है, शेयर पेज जो है, अपने ग्रुप को असाइन कर दिया। अब जितने बंदे होंगे इसमें, जितने बंदे होंगे वो सारे बंदे इस ग्रुप के अंदर इसको एक्सेस कर लेंगे, इमीडिएटली उनको एक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, राइट। तो ये बात हो गई किसकी, ये हम डिस्कस कर लिए हैं अपने what we can say about teams. ऐसे 365 ग्रुप है, डिस्ट्रीब्यूशन लिस्ट है और सिक्योरिटी ग्रुप है। एक एक पॉइंट पे बात करेंगे, टाइम लगेगा बट आपको चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगी। स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को कंप्लीट करते रहो। चौथी क्लास या पांचवी क्लास है इसमें, आप प्लीज़ इसको कंटिन्यू करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, जिसको ज़रूरत है उसके साथ शेयर करिए, and do subscribe your on Teach Me Cloud YouTube channel. अगली क्लास में मिलते हैं, डिस्कस करते हैं more about Microsoft 365। Take care guys, bye bye.